आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ तो यह हमारा एक बहुत अच्छा antimicrobial agent है Microbial agent है microbes होते हैं जो हमारे bacteria parasites तो anti का मतलब उसके oppose वह करता है तो उसकी growth को रोपता है तो जो हमारा फिनॉल है वो हमारा as an antiseptic भी वह करता है as an disinfectant भी वह करता है disinfectant भी वह करता है इन दोनों में major difference क्या है इन दोनों का major difference यह है कि antiseptic था हम यूज करता है on the living organism living organisms human body की tissues पे specifically और जो हमारे disinfectant है वो अपलाई के जाता है non living things पे non living things पे तो जो antiseptic है वो हमारे use के जाता है बोड़ी में कोई भी cuts स्क्राचिस हो जाता है तो जो हमारा 0.2% है solution होता है कि इसका phenol का वो हम यूज करते है ठीक है और जो हमारे disinfectant होता है यह यूज के जाता है for the cleaning purposes ताकि कोई भी microbe की ग्रोथ ना हो इसके वज़े से infection हो और यह surgical instruments की cleaning में यूज के जाता है surgical instruments are the instruments used by the doctors तो इसमें हमारा होता है 1-2% solution किसका हमारे phenol का ठीक है ना तो यहां पर क्या पता चला जब अगर में इसको dilute कर देते हैं तो वा antiseptic की तरह role play करता है तो 1-2 से 2% हमारा क्या है disinfectant तो मेरे इस question का correct answer हो जाएगा 1-1-1 क्लासिक स्ट्वल से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करे डाउटने टाप या WhatsApp कीजे अपने डाउट्स 8444 चार्सो पर